यूनिट थ्री इंटरपर्सनल प्रोसेस, पारस्परिक प्रक्रियाएँ। तो उसमें पहला टाइटल है आपका Interpersonal Attraction है, ठीक। दूसरा है प्रो सोशल बिहेवियर और थर्ड वन इज एग्रेशन, ठीक है। तो इंटरपर्सनल प्रोसेस सोशल साइकोलॉजी में जो एक विशेष टॉपिक है आपका, ठीक है। पारस्परिक जो प्रक्रियाएँ होती है हमारी, अंतर्वैयक्तिक प्रक्रियाएँ भी इसको कह सकते हैं। आ, वो होता क्या है, डेफिनेशन की बात करेंगे तो interpersonal process refer to a to the dynamic interaction and exchanges that occur between individuals within social setting. तो जो आ, लोगों के बीच में होने वाले डायनेमिक इंटरेक्शंस हैं, गतिशील इंटरेक्शन है या किसी भी रूप में हो हमारे, वो वर्चुअल हो, फिजिकल हो या किसी भी रूप में हो, वो जो इंटरेक्शंस होते हैं उनको कहते हैं Interpersonal Attraction, इंटरपर्सनल प्रोसेस कहा जाता है। उसके काफ़ी टॉपिक्स हैं जिसको डिस्कस करेंगे आज, है ना। Then these processes shape relationship. इनसे क्या होता है, रिलेशनशिप हमारे शेप होते हैं, हमारे संबंध या तो अच्छे होंगे या नकारात्मक होंगे, ठीक है। ये कैसे बनते हैं, हमारे इंटरेक्शन से बनते हैं। आप बाहर से आए, यहाँ पढ़ रहे हो, अलग अलग स्टूडेंट्स हो, अलग अलग एटीट्यूड के, अलग अलग मेंटेलिटी के हो ना। अब यहाँ पर आए तो आपका क्या बन गया एक उससे इंटरपर्सनल प्रोसेस होने से आपके रिलेशनशिप बने, इन्फ्लुएंस बिहेवियर को प्रभाव पड़ा आपके, है ना, और इंडिविजुअल्स के थॉट्स और इमोशंस को प्रभाव पड़ता है, ठीक है। आपके विचार को और आपके संवेगों को, संवेदनाओं को, भावनाएँ इससे बदलती हैं या सेव होती हैं, तो उसको इंटरपर्सनल प्रोसेस कहा जाता है। तो उसके कुछ मुख्य टॉपिक्स हैं जिसकी आज बात करेंगे। Social Influence इसमें सबसे पहला है, एरन जोन का इसमें रिसर्च है, वो देख लेना आप लोग, ठीक है। Social Influence यानी कि सामाजिक प्रभाव कहते हैं इसको। कुछ मुख्य बातें हैं। Social influence involve the ways in which individuals affect the thoughts, feelings and behaviours of others. व्यक्ति किसी के विचारों को, उसकी भावनाओं को और उसके व्यवहारों को प्रभावित करता है किसी न किसी रूप में, उसको Social Influence कहा जाता है। आप भी किसी के विचारों को प्रभावित कर सकते हो और कोई व्यक्ति भी आपके विचारों और भावनाओं को प्रभावित कर सकता है। तो ये सबसे पहला इसका की पॉइंट है इंटरपर्सनल प्रोसेस का, Social Influence. इसके कारण हमारा व्यवहार बदलता है, हमारा विचार बदलता है, हमारी भावनाएँ बदलती हैं, ठीक है। एग्जाम्पल की बात करें, आपका पीयर प्रेशर की बात कर रहे हैं, is a form of social influence where individuals are influenced by their peers to conform to group norms and expectation. Peer group का प्रेशर जो होता है Social Influence का उदाहरण है। आपके मित्र हैं, साथी हैं, ठीक है, आप सब लोग चार लोग कहीं जाना चाहते हो, लड़का कहीं नहीं जा सकता, आपके साथ जाना पड़ेगा उसने, तो कहोगे भाई ये तो ग्रुप से बाहर हो रहा है। एक Social Influence आ जाता है ना, जैसे उस दिन पीयूष जी क्लास छोड़ के चले गए कि भाई वहाँ विवाद हो रहा है, उसको सुलझाना है, तो उसको कहते हैं Social Influence. सामाजिक प्रेशर के कारण उन्होंने क्या करना पड़ा, विवाद सुलझाने के लिए क्लास को छोड़ना पड़ा।
तो ये भी क्या है, एक प्रकार का Social Influence है हमारे पीयर ग्रुप से या किसी भी सोशल ग्रुप से या हमारे समाज से जब हम प्रभावित होके अपने विचारों को, अपने व्यवहारों को बदलते हैं तो ये Social Influence कहलाता है और जो इंटरपर्सनल प्रोसेस का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। ठीक है, आपके सिलेबस में ये है नहीं, जनरली आपको बता रहे हैं। सिलेबस में आपके तीन की पॉइंट्स हैं जो हैं, Interpersonal Attraction क्या होता है ये है, प्रो सोशल बिहेवियर ये है, और एग्रेशन है। ठीक है, आक्रामकता जिसको कहते हैं, और Interpersonal Attraction में अंतर्वैयक्तिक आकर्षण, हमारा किसी के प्रति आकर्षण क्यों होता है, क्या आधार होते हैं, सामान्य रूप में डिस्कस करेंगे इसको। ठीक है, तो नेक्स्ट है Interpersonal Attraction जो है, इसका दूसरा टॉपिक है जो आपके सिलेबस का भी है। तो Interpersonal Attraction जो होता है, positive feeling and attitudes individuals have toward others leading to liking, friendship and romantic interest. तो Interpersonal Attraction हमारा उस प्रकार का अट्रैक्शन है जो हमारी पॉजिटिव फीलिंग को संबंध रखता है। पॉजिटिव फीलिंग कैसे डेवलप होती है हमारी, वो पॉजिटिव फीलिंग आपके डेवलप होने के बाद में, इंटरेक्शन होने के बाद में, इंटरपर्सनल प्रोसेस होने के बाद में, जब Interpersonal Attraction का रूप ले लेता है तो आपकी लाइकिंग में बदल जाता है, आप पसंद करने लगते हो उसको। ठीक है, फ्रेंडशिप में बदल सकता है या रोमांटिक बिहेवियर में बदल सकता है, प्रेम संबंध में बदल, प्रेम संबंध में बदल सकता है। ठीक है, तो उसको कहेंगे Interpersonal Attraction, यानी कि अंतर्वैयक्तिक या पारस्परिक आकर्षण उसको कहते हैं। ये है आपका सोशल किसका, इंटरपर्सनल प्रोसेसेस का एक टॉपिक है। ठीक है Ajit, two people may experience interpersonal attraction due to similarity in interest. ये दो लोगों की सिमिलैरिटी इंटरेस्ट होने के कारण भी पैदा हो सकता है। आप कुछ पसंद करते हो, जैसे आप धार्मिक हो, पीयूष जी भी धार्मिक है, तो आपके अंदर Interpersonal Attraction पैदा हो गया। आपकी लाइकिंग कुछ म्यूजिक सुनने की है, सेम म्यूजिक आप सुन रहे हैं, Interpersonal Attraction आपके अंदर पैदा हो सकता है। ठीक, तो Interpersonal Attraction कैसे पैदा होता है, कैसे जनरेट होता है, ये सब इंटर हमारी प्रोसेसेस का हिस्सा है। किन प्रोसेस है? इंटरपर्सनल प्रोसेसेस, उसी का ही की टॉपिक है Interpersonal Attraction, हमेशा पूछा जाता है। और सोशल साइकोलॉजी जब भी पढ़ोगे आप तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपके बार-बार आपके सामने आता रहेगा। ठीक है, और ज़रूरी भी है जैसा कि हम देख रहे हैं। ठीक है, Interpersonal Communication भी इससे जुड़ा है भाई, पारस्परिक बातचीत संचार जो है उसका क्या संबंध है। ठीक है, तो ये है एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन है, कुछ लोग आपस में सूचनाएँ आदान प्रदान करते हैं, फीलिंग्स आदान प्रदान करते हैं, एक्सप्रेशंस बिटवीन इंडिविजुअल्स, एक्सप्रेशंस हमारी भावनाओं को भी हम व्यक्त करते हैं। ठीक है, जैसे conversation between friends, family members हैं, कलीग्स हैं, ये जो है Interpersonal Communication के उदाहरण हैं, जिससे हम अपने विचारों को, अपनी भावनाओं को और अपने इंटेंशंस को, हमारे उद्देश्यों को व्यक्त करते हैं। ठीक है, ठीक है, यूनिक। Social Exchange आता है इसके बाद में, इसको कहते हैं सामाजिक आदान प्रदान। एक तो हो गया Interpersonal Communication, आपके विचारों का आदान प्रदान हो रहा है। ठीक है Gopal Sharma. Social Exchange theory posits that individuals engage in relationship between, uh, relation based on principles of cost and rewards, seeking to maximize benefits and minimize cost. तो सामाजिक आदान प्रदान जो एक विचारधारा है वो जो जनरेट होती है, किस आधार पर जनरेट होती है? कॉस्ट और रिवार्ड। कोई आदमी रिवार्ड ज़्यादा चाहता है, कॉस्ट कम चाहता है। जैसे मार्केटिंग के अजीत सैनी जी हैं हमारे, इनको क्या चाहिए? हमें कॉस्ट कम चाहिए, माल मतलब उससे रिवार्ड ज़्यादा चाहिए। तो Social Exchange का मतलब ही है हम किससे क्यों जुड़ रहे हैं? सुर नर मुनि सब कहे यह रीति, स्वार्थ लागी करे सब प्रीति। सुना है कि नहीं सुना? आपस में हम क्यों जुड़े हैं कि हमारा स्वार्थ है, स्वार्थ के कारण ही हम जुड़ते हैं। तो ये Social Exchange theory का भी मतलब यही है कि हम कॉस्ट और रिवार्ड्स के मैक्सिमाइज करना चाहेंगे अपने रिवार्ड्स को, बेनिफिट्स को, और मिनिमाइज करना चाहेंगे, घटाना चाहेंगे अपने कॉस्ट को। किसी को भी सस्ते में बढ़िया सामान चाहिए, तो इसी के कारण हमारा Social Exchange यानी कि सामाजिक आदान प्रदान डेवलप होता है। ये भी एक इसका हिस्सा है। ठीक है, तो एग्जाम्पल की बात करें, मैं रोमांटिक रिलेशनशिप में पार्टनर्स में engage in social exchange by offering emotional support, time and resources in exchange of companionship, intimacy and affection. क्या ये कह रहे हैं भाई? इमोशनल सपोर्ट, टाइम और रिसोर्सेस में हम क्यों एंगेज हो रहे हैं? किसी के प्रति लड़का लड़की अगर आकर्षित हैं या दो लोग आपस में आकर्षित हैं, सेक्सुअली हो चाहे इमोशनली हो, तो क्यों आकर्षित हैं और क्यों अपना सपोर्ट दे रहे हैं, अपना टाइम दे रहे हैं, अपने रिसोर्सेज दे रहे हैं? क्योंकि उसके बदले में उनको क्या मिल रहा है? अफेक्शन मिल रहा है, कंपेनियनशिप मिल रहा है, इंटीमेसी मिल रहा है, जो भी उसको उससे बेनिफिट मिल रहा है या उसको रिवार्ड मिल रहा है कॉस्ट के बदले में। ठीक है, तो ये भी एक प्रकार का Social Exchange है। हर आप समाज के किसी भी हिस्से में चले जाओगे आपको Social Exchange ही देखने को मिलेगा। दो लोग जहाँ बात कर रहे हैं तो Social Exchange ही कर रहे हैं। ठीक है, तो Interpersonal Conflict भी एक इसका कॉन्सेप्ट है। ठीक है, unique. Interpersonal conflict arises when individuals have opposing goals, interests and per-, uh, perspectives leading to tension and disagreement. Interpersonal conflict तब पैदा होते हैं, वाद विवाद तब पैदा होते हैं जब हमारे गोल्स में इंटरेस्ट में और हमारी विचारधाराओं में भेद होता है, तब हमारे अंदर Interpersonal Conflict पैदा होते हैं समाज में, कुछ लोगों के बीच में। जैसे sibling rivalry is a common form of interpersonal conflict, while sibling complete, uh, compete for attention, resources और पेरेंटल अप्रूवल। देखो दो बच्चे आपस में लड़ते हैं, भाई बहन के, और रील्स आप देखते रहते हो, या दो भाई लड़ रहे हैं या दो दोस्त लड़ रहे हैं, तो उनको क्या चाहिए आपस में? माँ बाप से पेरेंटल अप्रूवल चाहिए, उनसे कुछ पेरेंट्स से अच्छा, इसको कहते हैं भाई ये लड़का अच्छा है, ये लड़का बुरा है, जैसा भी है ना, या अटेंशन ज़्यादा मिल रहा है किसी को, या रिसोर्सेज उसको ज़्यादा मिल रहे हैं, तो इसके कारण भी एक Interpersonal Conflict होता है। ये तो एक उदाहरण है पेरेंटल पेरेंटिंग का या समाज से या फैमिली से जुड़ा हुआ, ठीक है। वैसे उदाहरण आपके साथ में भी हैं, जैसे आपने उस दिन कॉन्फ्लिक्ट हुआ आप लोगों का, है ना, विचारधारा में भेद हुआ जब वैष्णव विचारधारा के और अन्य विचारधारा के, आर्य समाजी विचारधारा के लोगों में जब विचारधारा में भेद हुआ तो क्या पैदा हो गया? Interpersonal Conflict पैदा हो गया, पारस्परिक संघर्ष पैदा हो गया। ये भी हमारे इंटरपर्सनल प्रोसेसेस का ही एक हिस्सा है। ये कैसे पैदा होते हैं? जब हमारे अंदर, जब लोगों के बीच में डायनेमिक रिलेशनशिप होता है, डायनेमिक इंटरेक्शंस होते हैं, तब इंटरपर्सनल प्रोसेस की प्रक्रिया शुरू होती है, जिससे कि हमारे विचार, हमारा व्यवहार और हमारा, अ, क्या भावनाएँ प्रभावित होती हैं।
सर डायनामिक टर्म इसलिए यूज हुआ है डायनामिक
और डायनेमिक एक थोड़ा सा ये है कि
सर जैसे डायनामिक ट्रेनिंग सुनते हैं हम तो इसमें क्या उसका होगा?
डायनेमिक मतलब यहाँ गतिशीलता से मतलब ये है ना कि थोड़ा सा उसमें एक तो हम आपस में बैठे हैं, सो उद्देश्य से बैठे हैं।
हाँ जी।
डायनेमिक मतलब एक उद्देश्य है उसका, एक जो लोग कलेक्टिवली बैठे हैं, उद्देश्य है, भावनाएँ हैं, सब मतलब फुल इंगेजमेंट है हमारा उसमें।
यस।
एक है कि आपस में बस में चार लोग बैठे हैं तो एक डायनेमिक इंटरेक्शन उसको नहीं कह सकते। प्लेटफॉर्म में दस लोग बैठे हैं, वो तो उसका इंतजार कर रहे हैं ना। वो गैदरिंग होनी चाहिए, एक डायनेमिक हो, जिसका एक उद्देश्य हो, जिसका एक प्रयोजन हो समाज में, जहाँ पर आप इच्छा से जुड़े हो, इच्छा से नहीं भी जुड़े हो तो सोशल प्रेशर से जुड़े हो। अब प्लेटफॉर्म में तो कोई प्रेशर नहीं है ना, हमने जाना रास्ते का काम है, तो चार लोग मिले हैं तो कोई उद्देश्य नहीं, बात भी आप कर सकते हो, हंस खेल भी सकते हो, लेकिन एक प्रकार का डायनेमिक इंटरेक्शन उसको हम नहीं कह सकते। कह सकते हैं क्या? ठीक है, तो डायनेमिक कहने का मतलब यहाँ पर ही गतिशील, गतिशीलता होनी चाहिए।
गतिशील।
अब गतिशील तो डायनेमिक है ही, अब गतिशील मतलब कोई वैसी पहिए वाली गति नहीं है यहाँ पर, ठीक है। गति मतलब एक उद्देश्य है, उसमें एक मनोवैज्ञानिक तथ्य है उसके पीछे, ठीक है। मनोवैज्ञानिक रूप से गतिशील होने का क्या मतलब है? हमारा व्यवहार उसमें एंगेज होना चाहिए, हमारे इमोशंस उसमें एंगेज होने चाहिए, हमारा सोचना विचारना उसमें एंगेज अगर है, वो गतिशील अगर है, तब आप डायनेमिक हैं, तब आप साइको डायनेमिक हैं, ठीक है।
समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बात? Interpersonal Influence उसको कहते हैं, पारस्परिक प्रभाव, ठीक है। उसके बाद में एक नेक्स्ट इसमें कॉन्सेप्ट है इंटरपर्सनल प्रोसेसेस में, उसको कहते हैं इंटरपर्सनल मतलब सामाजिक पर पारस्परिक प्रभाव का भी आप में डेवलप होता है जब हम इंटरपर्सनल डायनेमिक क्रियाएँ जब होती हैं सोसाइटी में। तो यह है interpersonal influence influence involves the ways in which individuals persuade, influence और impact each other's attitude, beliefs and behaviours. Example की बात करें, leader may use interpersonal influence to inspire followers, shape group norms and motivate action. तो अपने इन्फ्लुएंस, अपने प्रभाव का जब इस्तेमाल व्यक्ति अपने फॉलोअर्स को इंस्पायर करने में, मोटिवेट करने में, शेप करने में कर सक-, करता है, तो उसे कहेंगे Interpersonal Influence। जब कोई व्यक्ति अपने प्रभाव का इस्तेमाल करे किसी के विचार में, किसी के सोचने में, किसी के व्यवहार को बदलने में, या आप किसी के प्रभावशाली व्यक्ति से खुद को इस प्रकार से प्रभावित महसूस करो, उस आधार पर अपने आप को बदलो, किसी एक्टर को देख के अपनी वैसी पर्सनालिटी बनाने लगो, ठीक है। बड़े-बड़े जो मॉडल होते हैं इनसे हो ही जाता है, जैसा वो बनते हैं फिर हमें भी वैसा प्रभाव आ जाता है, चाहे आप डायरेक्टली उससे प्रभावित हो चाहे इनडायरेक्टली हो, हो जाते हैं। बड़े व्यक्ति का, श्री कृष्ण ने भी कहा है ना कि जो बड़ा व्यक्ति होता है उसका प्रभाव हमारे व्यवहार में पड़ ही जाता है। हे अर्जुन, जो समाज के विशिष्ट लोग होते हैं उनका किया गया कर्म उनके फॉलोवर्स में पड़ ही जाता है। इसलिए युद्ध करना आपके लिए इसलिए भी अनिवार्य है, इसलिए नहीं कि तुमने जीतना हारना, इसलिए कि लोक संग्रह के लिए भी आपने युद्ध करना है। तो इसलिए Social Influence का क्या प्रभाव है, ये हमारे इंडियन इथोस में भी है, ये सब बातें, जिसको माइथोलॉजी कहते हैं ये लोग, है ना। तो भारतीय दर्शन जो है, भारतीय हमारा इतिहास जो है, उसमें सब कुछ है, ये बात है, ठीक है। उसको समझने की थोड़ा सा जरूरत है बस, ठीक है। तो इंटरपर्सनल प्रोसेसेस की बात हमने कर ली है कपिल जी आज, है ना। अब हम कल थोड़ा सा आपको बता देंगे, आप आओगे अगर तो, या इसको बता दें अभी, चलो फिर ठीक है ना। Interpersonal Attraction को प्रभावित करने वाले कोई कारक हैं, उनकी बात कर लेंगे कल, ठीक है। और थ्योरीज की बात कर लेंगे, क्या क्या थ्योरीज हैं इसकी, ठीक है, उसकी बात कर लेंगे। फिर नेक्स्ट में बात करेंगे प्रो सोशल बिहेवियर क्या है, एग्रेशन क्या है, इस सब की बात करेंगे, ठीक है। Interpersonal Attraction को कल डिस्कस करेंगे, जो कि आपका पहला क्या है टॉपिक है इसका सिलेबस का, ठीक है।